Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, क्या आप अपने इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक को फ़ोनपे में ऐड किया है? तो आप अपने फ़ोन पे से पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो तो इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है यूपीआई आईडी इश्यूज, इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है, या तो इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है टेक्निकल इश्यूज। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से ठीक कर सकते हो और ये प्रॉब्लम कब तक ठीक होगा, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का जो सर्वर डाउन चल रहा है वो कब तक ठीक हो जाएगा, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। अगर आपका पैसा कट भी गया है, आप किसी के पास ट्रांसफ़र किए हो पैसा, और या तो कोई आपके पैसा ट्रांसफ़र किया है, अगर आपके तक पहुंचा नहीं है, या आपने किसी पैसे को ट्रांसफ़र किया है किसी के पास और पहुंचा नहीं है, तो वो पैसा कट भी गया अपने खाते से, तो वो पैसा कब तक रिटर्न होगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, प्ले स्टोर को हम ओपन कर लेते हैं। अब प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है IPPB इस तरीके से, यानी कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का ऑफिशियल जो ऐप होता है उसे आपको यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद फ्रेंड्स ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने रजिस्टर कर लेना है, यानी कि इसमें लॉगिन हो जाना है। और लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स, और लॉगिन होने के बाद फ्रेंड्स आप IPPB के मदद से किसी के पास पैसे भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। भले से आपका सर्वर डाउन चल रहा है, बट यहाँ से आप अपने IPPB ऐप की मदद से किसी के पास पैसे ट्रांसफ़र कर पाओगे। बट अगर इससे भी नहीं होता है तो फ्रेंड्स आपको एक काम करना है कि अपने क्रोम ब्राउजर ऐप को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Indian post payment bank server today, इस तरीके से लिखकर सर्च कर लेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाती है। तो इस यहाँ पर आपको नहीं क्लिक करना है, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कंप्लेंट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको किसी पर ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करते नीचे आ जाना है। और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ट्विटर का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इस तरीके से क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ट्विटर ओपन हो जाएगा, यानी कि ट्विटर पर जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट होता है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पर जो नोटिस आया है इंडियन पोस्ट पेमेंट के द्वारा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि due to technical issues UPI service will not be available till चार पीएम ऑन थ्री अप्रैल 2024, यानी कि तीन अप्रैल को आपका सर्वर डाउन रहेगा। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने खुद नोटिस यहाँ पर ट्वीट किया है, यानी कि ट्विटर पर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने खुद ही ट्विटर किया है कि इतना देर तक मेरा सर्वर डाउन रहेगा, इस पे आप काम ना करें, यानी कि यूपीआई के द्वारा किसी के पास पैसे ना ट्रांसफ़र करें। उसके कहने का मतलब यह है कि फ्रेंड्स कि आप यूपीआई के द्वारा पैसे ट्रांसफ़र ना करें, क्योंकि हमने सर्वर डाउन कर रखा है।
तो फ्रेंड्स ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इंडियन पोस्ट पेमेंट ने साफ ही यहाँ पर नोटिस दिया है, इसके पहले आप पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर पाइएगा। तो फ्रेंड्स आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने किसी के पास पैसे ट्रांसफ़र किया है और आपके बैंक से कट गया है, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से पैसे कट भी गए हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपका पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा। जैसे ही इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का सर्वर सही होगा, आपका पैसा वापस आपके खाते में आ जाएगा। यदि आपके आपके कोई पैसा ट्रांसफ़र भी किया है और उसका पैसा कट भी गया है और आप में पहुंचा भी नहीं है, तो वो आप में या तो उनके में पैसे ट्रांसफ़र हो जाएगा, आपका पैसा रिकवर हो जाएगा, या तो उनके में जा सकता है पैसा, नहीं तो आप में आ सकता है पैसा। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये सर्वर प्रॉब्लम दो से तीन घंटे में सही हो जाएगा, क्योंकि ये तीन अप्रैल तक सर्वर डाउन प्रॉब्लम था, अब तक सही नहीं हुआ है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस तीन से चार घंटे में ये प्रॉब्लम अब ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।